वीडियो देखते हुए ब्रेक आए, मज़ा नहीं आता कोटा की तर्ज पर घर भेज़ जा रहे हैं, इलाबाद इनिवर्सिटी में फसे छात्र योगी सरकार का फैसला दिल्ली में पियस की रिपोर्ट पॉजिटिव आने की बाद सेल्फ आइसलेशन में डियम सत्रा कर्मचारियों के सैंपल लिये गए लोगडाउन टू में दिल्ली सरकार ने जारी की चूट की पहली किष्ट, इलेक्ट्रीशियन, प्लंबर और आरो मिकैनिक को काम की चूट गर्बी के मदे नज़र, दिल्ली में बिजली की खंबे और बुक स्टोर खोलने की पर्मिशन, काजा हालात का जाइजा लेने की बाद फैसला दिल्ली में दो दिन से कोरोना से कोई मौत नहीं, मरीजों का आंकडा हुआ, तीन हजार से ज्यादा सुप्रीम कोड का एक कर्मचारी कोरोना पॉजिटिव कॉन्टैक्ट में आई लोगों की तलाह जारी दो रजिस्ट्रार भी होम कॉरंटीन कोरोना को लेकर डब्लू एचो की चेतावनी अभी खत नहीं हो रही कोरोना महावारी, डारेक्टर जेनरल वोले, स्वास्ति सेवा चर्मराने से बच्चों पर पड़ेगा असर देश भर में कोरोना संक्रमितों की संख्या उन्तीस हजार के पार, 934 मरीजों की मौत, 6,899 मरीज स्वस्त कोरोना से 24 गंटे होने वाली मौत की संख्या बड़ी, 62 मरीजों की गई जान, 1543 नए मरीज 81 जिलो में 14 दिन से नहीं आया करोना का कोई नया के, 16 दिन में 28 दिन से कोई करोना मरीज नहीं महाराश्ट में नहीं थम रही करोना की रफ्तार 8590 मरीजों की संख्या गुजरात में 3547 मरीज, कल से अब तक 247 नए मरीज एमदबाद में भी कोरोना संक्रमितों की संख्या 2000 पार, 109 मौद के साथ कुल 2378 बीमार मुंबई के बाद पूने में भी रफ्तार पकड़ रहा है कोरोना, अब तक कुल मामले 1217 ब्लड प्लाजमा डोनेट करने वाले जमातियों से मिले दिली के स्वास्ते मंत्री सतेंद्र जयन नरेला में बने प्लाजमा डोनर सेंटर में की मुलाखार धारावी में नहीं थम रही कोरोना की रफ्तार, 13 नए मामलों के साथ, कुल बिमारों की संख्या 288 राजिस्थान में कुरोना मरीजों का अंकड़ा 23 के पार, 24 गंटे में 66 नए मरीज, जैपूर में 17, कोटा में 19 नए मामलों मध्य प्रदेश में भी 2000 के पार कुरोना मरीजों की संख्या अब तक 110 लोगों की हो चुकी है मौट पिछले 24 गंटे में नौईडा में सामने आए 13 नए मामले, 6 नए हॉट स्पोर्ट के साथ 46 इलाके सीए गाजियाबाद में कुरोना का एक और मामला 58 तक पहुंची मरीजों की संख्या यूपी की देवरिया में बीजेपी विधायक सुरेश तिवारी की नफरत भरी नसीहत कहा मुसलमानों से ना खरीदे सबजी समाजवादी पार्टी ने बीजेपी विधायक सुरेश तिवारी पर देश दरों का फेस दर्ज करने की मांग की कहा कोरोना संकट के बीच बीजेपी विधायक समाज में गोल रहे हैं जहर कोरोना वारियर बनी आजमगड की चाय अगरवार संकट में ड्यूटी कर रहे पुलिस कर्मियों और भूखे जानवरों के खाने का रखती हैं खया सोशल डिस्टंसिंग पर भारी पड़ा स्वाद पाकुड के भवानी पूर गाओं में मचली पकड में जुटी भी दुध्याना में सम्वेदना ट्रस्ट का कोरोना संकट में सरहानियकार अम्बलन्स सेवा देने के साथ गरीबों को कराया भोज़र गोपाल गंज में क्वारंटीन सेंटर में मरीजों को जानवरों की तरह दूर से फेक कर खाना देने का आरोप शिवपूर में मास्क लगा कर परणे सूत्र में बंदे दूरा दुनन सोशल डिस्टंसिंग के साथ गुरी होई शादी की रस्ने दारू लुलुन देवबन में कुरोना से जंग वाला पत्वा खा रमजान में कुरोना के लिए सैंपल देने से नहीं तूटेगा रोज़दारों का रोजा जब मुकश्पीर में कुरोना की 23 नए माम में सामने आये राज्यम में कुरोना पीडितों की संख्या 55-46 पहुँची उजयन से आगर रोड पर लोगों को विमार बनाकर अम्बुलेंस से छोड़ने वाला ड्राइवर हिरासत में 3500 रुपे लेकर शहर पार कराने का आरू 12 में कुमारों की अनोखी मुहीम कुरोना पर जागुपता के लिए मटकियों पर लिखया संदेश उडिशा के भवानी पटना में वन विभाग ने उजाडे 33 आधिवासियों के आशियाने लोगडाउन के दौरान परिवार खुले में रहने को मजबूर नमस्कार मैं हूँ अंजना ओमकश्यप हमें उमीद है ये विडियो आपको पसंद आया होगा लेटेस्ट खबरों के लिए यूँ ही देखते रही आज तक और इस विडियो के पसंद आने पर लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले